Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz. और आज की वीडियो के अंदर यार मैं कवर करने वाला हूं जो टॉप स्नैप के कॉलेजेस हैं उनकी क्या placement report रही है 2020 में, क्या एवरेज सीटीसी रहा है, क्या हाईएस्ट सीटीसी रहा है, क्या उनका fees structure है, क्या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, कितनी आपको स्नैप की परसेंटाइल चाहिए, सब कुछ मैं आज की वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं। So my name is Anubhav Gupta, let's start. इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would request you channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। इसके अलावा आप हमारा इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पेज फॉलो कर सकते हो जो है बेसिकली Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन के नाम से। यहाँ पे हम डेली बेसिस के ऊपर बहुत ही रेलेवेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं जिसके अंदर न्यू वर्ड्स होते हैं, जिसके अंदर आपके करंट अफेयर्स होते हैं, जिसके अंदर एग्जाम्स की अपडेट्स होती है, आपके डाउट्स होते हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पे लेते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई और डाउट है तो आप हमारे twenty four by seven doubt solving group को भी ज्वाइन कर सकते हो जो कि फेसबुक पे है स्टडी बज के नाम से। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप स्टडी बज का पेन ड्राइव कोर्स प्लान कर रहे हो तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Studybuzz dot co dot in. यहां जाके कंप्लीट डिटेल्स आपको पेन ड्राइव कोर्स के बारे में मिल जाएगी। और हर पेन ड्राइव के साथ मिलता है आपको पोर्टल जो एक तरीके की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है जिसमें बेसिक, मॉडरेट और एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें सेक्शनल मॉक्स, एलआरडीआई, वर्बल और क्वांट्स के होते हैं, वीकली करंट अफेयर्स के टेस्ट मिलते हैं और ये सारे फुल लेंथ टेस्ट मिलते हैं। इसके साथ आपको एक स्टडी प्लानर का भी फीचर मिलता है जिससे कि बेसिकली आप अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा ऑर्गेनाइज कर सकते हो। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमारे, और आपको कोई query है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर के ऊपर भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं टॉप इंस्टीट्यूट्स के बारे में बात करूं जो स्नैप का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं, जैसे आपको पता है कि यार स्नैप बेसिकली अपना एग्जाम कंडक्ट कराता है अगर आप MBA के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो। अगर मैं टॉप कॉलेजेस की लिस्ट निकालूं, हाँ इसके अलावा भी और बहुत सारे कॉलेजेस हैं, मैं उनकी डिटेल्स में नहीं जा रहा। तो अगर मैं इन कॉलेजेस के बारे में बात करूं तो जो टॉप कॉलेजेस हैं वो हैं SIBM Pune, SCMHRD Pune, SIIB Pune, SIBM Bengaluru, SIOM Nashik और SITM Pune. अगर इन सब कॉलेजेस के बारे में मैं एक एक करके डिस्कस करूं कि क्या है बेसिकली इनका इस साल का placement रिकॉर्ड क्या रहा, आपको इस कॉलेज को ज्वाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, या आपको कितनी मेहनत करनी चाहिए कि आपको स्नैप के एग्जाम आपका क्लियर हो जाए, इन सब चीजों के बारे में अगर मैं डिस्कस करूं तो अगर मैं सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट कॉलेज डिस्कस करूं जो इनका मेन कॉलेज है और मेन कैंपस है, that is SIBM Pune. SIBM Pune बहुत ही अच्छा एक ब्रांड नेम है। इसका जो मीन सीटीसी रहा है वो 20.14 लाख रुपीस पर एनम के आसपास रहा है। अगर आप टॉप 10% या टॉप 20% में आ जाते हो तो ये और भी ज्यादा है, ठीक है। हाईएस्ट सीटीसी जो रहा है ये 34.26 लाख पर एनम का रहा है। जो इसका fees structure भी है that is somewhere around 22 lakh rupees 2 years का। तो यानी कि अगर 22 लाख रुपीस 2 साल के देके अगर हमारी स्टार्टिंग सैलरी ही 20 से 21 लाख की लगती है तो this can be considered a good return on investment. इसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं इनके दूसरे बहुत अच्छे कॉलेज के बारे में बात करूं that is SCMHRD।
ये कहां पे है? ये भी बेसिकली पुणे के अंदर है। अगर मैं इसका fees structure के बारे में बात करूं तो इसका fees structure भी समवेयर अराउंड 20 से 22 लाख रुपीस के आसपास का है। जो हाईएस्ट सीटीसी लगा था वो लगा था 32.80 लाख पर एनम का। जो मीन सीटीसी रहता है और जो इस बार रहा है that was somewhere around 16 lakh rupees. तो अगर आप यहाँ पे मेहनत करके पहुंच जाते हो, अगर आप 16 लाख रुपीस पर एनम से अपनी जॉब स्टार्ट करते हो तो जेन्युइनली आपको पता ही है कि यार फ्यूचर के अंदर जो आपकी ग्रोथ है वो भी उसी अकॉर्डिंग होगी, ठीक है। सो 16 लाख पर एनम से अपना करियर स्टार्ट करना is a good good basically step. Next है SIIB पुणे। SIIB पुणे के अंदर अगर मैं बात करूं तो इसका fees structure है समवेयर अराउंड 16 लाख रुपीस के आसपास। जो हाईएस्ट सीटीसी गया था वो गया था 17 लाख रुपीस पर एनम का। जो मीन सीटीसी रहा है वो रहा है अराउंड 11 लाख रुपीस का। तो ये था बेसिकली SIIB पुणे। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास SIBM बेंगलुरु। SIBM बेंगलुरु के अंदर बेसिकली जो fees structure है 2 साल का that is somewhere around 18 to 19 lakh rupees per annum का। जो हाईएस्ट सीटीसी गया था वो गया था 25 लाख पर एनम का। जो हाईएस्ट जो मीन सीटीसी है वो रहा है अप्रोक्सीमेटली 10.26 लाख पर एनम का। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं SIOM नासिक की, तो फ्रेंड्स बेसिकली ये जो MBA करवाता है ये करवाता है ऑपरेशंस के अंदर, ठीक है। यहाँ पे जनरल MBA नहीं होती है, तो जो MBA यहाँ पे होती है ये ऑपरेशंस के अंदर होती है। जो इसका fees structure है वो है 16 लाख रुपीस का। जो हाईएस्ट सीटीसी गया है वो 17 लाख रुपीस का गया था। जो मीन सीटीसी गया है वो गया है 11.57 लाख पर एनम। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट जो है हमारा वो है बेसिकली SITM पुणे। अगर मैं SITM पुणे के बारे में बात करूं तो जो इसका fees structure है 2 साल का वो है आपका 13 लाख रुपीस के अप्रोक्सीमेटली, मतलब यानी कि 13-14 लाख रुपीस के आसपास का होगा अगर रिवाइज भी हो जाता है। लेकिन इस कॉलेज का 2020 का प्लेसमेंट डेटा अभी तक एक्चुअली में पब्लिश नहीं हुआ है। तो इस कॉलेज का जो बेसिकली डेटा लिया गया है वो 2019 का डेटा लिया गया है। अगर मैं 2019 का डेटा डिस्कस करूं तो 2019 के अंदर जो इसका मीन सीटीसी था वो समवेयर अराउंड 8.70 लाख रुपीस पर एनम का था। मेरे सोर्सेज के अकॉर्डिंग और मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग ये मुझे पता लगा है या मेरे सुनने में आया कि इस साल जो इसका बेसिकली जो मीन सीटीसी है वो 9 लाख पर एनम से प्लस हो सकता है, वो 9.2 भी हो सकता है, 9.4 भी हो सकता है या इससे भी प्लस हो सकता है। लेकिन एक्चुअल फिगर अभी तक नहीं आई है, तो जब तक एक्चुअल फिगर नहीं आई है तो इसके ऊपर हमें कमेंट नहीं करना चाहिए। सो इसके लिए अभी हमें इनके फाइनल डेटा के लिए वेट करना चाहिए। लेकिन हाँ, ऐसा सुनने में आ रहा है कि ये बेसिकली 9 से ऊपर तो जाना चाहिए। और जो हाईएस्ट सीटीसी रहा है, हाईएस्ट सीटीसी रहा है बहुत अच्छा इनका गया है अप्रोक्सीमेटली 21 लाख रुपीस पर एनम का। तो जो भी बच्चा अगर यहां पे जाके अच्छा परफॉर्म करेगा तो उसको एक अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल सकता है। तो फ्रेंड्स ये तो थे सारे इंपॉर्टेंट कॉलेजेस जो बेसिकली स्नैप का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं, जिनका आपको मैंने fees structure और जिनकी आपको मैंने एवरेज और हाईएस्ट सीटीसी बता दिया। लेकिन आपको स्नैप में कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे वो मैं अब आपको बता रहा हूं। आपको कितनी परसेंटाइल लानी पड़ेगी। तो ये जो राइट वाला कॉलम है ये है बेसिकली परसेंटाइल का। तो फ्रेंड्स ये जो सारा का सारा डेटा है ये अप्रोक्सीमेशंस के अंदर है, यानी कि it can vary from college to college, also it can vary from time to time and year to year. You never know कि कब थोड़ी सी परसेंटाइल इधर से उधर एडजस्ट हो जाए, ठीक है, यू नेवर नो कब चेंज हो जाए, तो हर साल ये वेरी कर सकती है। लेकिन अगर आपको एक जनरल आइडिया दूं तो SIBM में अगर आपकी 99 परसेंटाइल के आसपास आ जाती है तो आपके लिए काफी अच्छे चांसेस है। SCMHRD के अंदर 96 टू 97 परसेंटाइल आपकी होनी चाहिए। SIIB पुणे के अंदर अराउंड 93 होने चाहिए। SIBM बेंगलुरु के अंदर अराउंड 90 होने चाहिए। SIOM नासिक के लिए 87 होनी चाहिए। SITM पुणे के अंदर अप्रोक्सीमेटली 83 होने चाहिए। इसके अलावा भी फ्रेंड्स बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो स्नैप का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं, उनमें जनरली वो कॉलेजेस हैं जो आपको 80 परसेंटाइल से लेस पे भी मिल जाएंगे। वो मैंने इस वीडियो के अंदर कवर नहीं करे हैं। अगर आपको उनके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके बारे में आपको बहुत इजीली इंटरनेट के ऊपर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था स्नैप के टॉप कॉलेजेस के बारे में, उनकी परसेंटाइल के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने सजेशंस मेंशन कर सकते हो, मैं फ्यूचर में उन टॉपिक्स के ऊपर भी वीडियोस बनाता रहूंगा। आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। अगर आपको पेन ड्राइव कोर्स ऑर्डर करना है तो हमारी वेबसाइट है, और अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप या ईमेल भी कर सकते हो। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.